ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 73 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक आपने पढ़ा। परिधि जानती थी कि अगर वह अपना सारा सामान लेकर यहाँ से निकलेगी तो मालती जी को पता चल जाएगा कि वह खन्ना विला के साथ साथ अधिराज का ट्रीटमेंट भी बीच में ही छोड़कर जा रही है और ऐसे में वह बीमार पड़ जाएंगी, जो कि परिधि नहीं चाहती थी। अधिराज अपने केबिन में चेयर पर पर बैठा हेड रेस्ट पर सिर टिकाए हुए अपना दर्द और गुस्सा दोनों कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था। तभी उसके मोबाइल पर एक मैसेज आया। अधिराज ने मैसेज खोलकर पढ़ा तो ये परिधि का मैसेज था जिसमें लिखा हुआ था, क्या हुआ मिस्टर अधिराज, अभी तक दर्द हो रहा है? अगर हाँ तो इसका मतलब तुम जिंदा हो, मर नहीं गए हो अपनी फैमिली और स्वरा के साथ, और अगर सच में अब भी दर्द हो रहा है तो तुम जिंदा हो, इसलिए मरे हुए लोगों का नहीं अपनी जिंदा माँ का ख्याल रखो जो तुम्हारी ऐसी हालत देखकर पल पल मर रही है, क्योंकि मरे हुए लोगों को सिर्फ यादों में रखा जाता है और जिंदा लोगों को जिंदगी में। अब आगे परिधि लिखा हुआ यह मैसेज पढ़ते ही अधिराज की पकड़ अपने फोन पर कस गई और उसने अपने मोबाइल की तरफ देखते हुए गुस्से से दांत पीते हुए कहा, रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। रात में डिनर के समय खन्ना विला में डाइनिंग एरिया में बैठा अधिराज अकेला डिनर कर रहा था, पर उसके सामने बैठी मालती जी खाना नहीं खा रही थी। क्या हुआ माँ, आज आप हंगर स्ट्राइक पर हैं? अधिराज ने मालती जी की तरफ देखते हुए सवाल किया। तो मालती जी ने अधिराज की बात का जवाब देते हुए कहा, नहीं, मैंने आज अपने लिए कुछ स्पेशल बनवाया है, वह अभी तक नहीं बना है, मैं बाद में खा लूंगी। वैसे आज दिन में परिधि यहाँ आई थी और अपना बैकपैक करके चली गई। जाते जाते उसने कहा कि उसके किसी पेशेंट को उसकी इमीडिएट ज़रूरत है, वह जल्द ही आ जाएगी, तुम्हें पता है वह कब तक वापस आएगी। वैसे भी अधिराज दोपहर से ही यह सोच सोचकर परेशान था कि जब मालती की परिधि के बारे में पूछेंगी तो वह क्या जवाब देगा, लेकिन ये क्या, मालती जी को तो परिधि यह बात कर गई थी कि वह किसी पेशेंट के लिए जा रही है। अधिराज को भी मौका मिल गया मालती जी के सवालों से बचने का, तो उसने खाने की एक बाइट लेते हुए कहा, माँ मुझे क्या पता, उसके तो कितने सारे पेशेंट होंगे, गई होगी उन्हीं में से किसी एक को देखने, फ्री होगी तो आ जाएगी। दूसरी तरफ परिधि ने दिल्ली के एक होटल में स्टे किया था क्योंकि वह सेम डे अपने लिए नया अकोमोडेशन नहीं ढूंढ सकती थी और होटल के कमरे में बैठी वह अपने लैपटॉप में मेल्स चेक कर रही थी कि आखिर उसे किस पेशेंट को पहले हैंडल करना चाहिए, क्योंकि अब अधिराज के यहाँ से उसकी जॉब जा चुकी थी। भले ही अधिराज के यहाँ उसकी चार लाख की सैलरी की बात हुई थी, पर अब तो वह जब जा चुकी थी। अधिराज ने उसे नौकरी के बीचों बीच निकला था, इसलिए उसे एक पैसा तक नहीं दिया था और अपनी सेविंग्स के दम पर परिधि ज़्यादा दिन तक होटल में स्टे नहीं कर सकती थी, उसे इमीडिएटली किसी न किसी पेशेंट को हैंडल करना ही पड़ेगा, तभी तो वह अपने भाई की फीस और अपना खर्चा उठा पाएगी। इसी बीच परिधि के मेल में मेंटल एसाइलम की जॉब के भी दो तीन ऑफर्स थे, लेकिन परिधि ने उन ऑफर्स को सिरे से नकार दिया, यहाँ तक कि उसने मेल्स तक नहीं खोले। इधर विद्युत को आलोक के थ्रू ये पता चल चुका था कि अधिराज ने परिधि को जॉब से निकाल दिया है। विद्युत ये भी जानता था कि अगर अधिराज को पूरी तरह से रिकवर करना है तो उसे साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की कितनी जरूरत है, लेकिन अधिराज के इस कदम से विद्युत को उस पर बहुत गुस्सा आ रहा था। दूसरी तरफ खन्ना विला मालती जी और अधिराज ब्रेकफास्ट के लिए बैठे थे और आज भी मालती जी अधिराज के साथ ब्रेकफास्ट नहीं कर रही थी, लेकिन इससे पहले कि अधिराज ये बात नोटिस करता हाल में एक जोरदार आवाज गूंज उठी, तेरा दिमाग ठिकाने पर तो है, तूने उसे जॉब से निकाल दिया। उसे जब से निकलना बहुत जरूरी था क्योंकि वह अपनी औकात भूल कर काम करने लगी थी। अधिराज में विद्युत की तरफ देखते हुए उखड़े हुए स्वर में कहा, वह अपनी औकात भूल गई थी या फिर तू उसके आसपास रहने से अपनी हद भूल गया था? कहीं ऐसा तो नहीं कि तूने उसे हग कर लिया था और उसके और भी करीब जाना चाहता था, लेकिन तेरा ये संकी दिमाग तुझे यह मानने नहीं दे रहा होगा कि तेरी जिंदगी में स्वरा के अलावा कोई और हो सकती है। विद्युत ने भी अधिराज के रूखेपन का जवाब रूखेपन से देते हुए कहा, विद्युत तू तू एक कल की ये लड़की के लिए मुझसे झगड़ा कर रहा है, तुझे पता भी है मैंने उसे क्यों निकाला? अधिराज ने विद्युत की तरफ देखते हुए सवालिया लहजे से कहा। वहीं विद्युत और अधिराज के बीच ये बहस होता देख मालती जी को भी समझ में आ गया था कि अधिराज ने परिधि को जॉब से निकाल दिया है और अब शायद वह कभी वापस नहीं आएगी। ये देखकर मालती जी को भी अधिराज पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वह जानती थी कि अधिराज पर गुस्सा करने का तो कोई फायदा है ही नहीं, उसे समझने का जो दूसरा तरीका मालती जी ने अपनाया है वही काम करेगा। मैं उसे कल की आई लड़की के लिए तुझे झगड़ा नहीं कर रहा हूँ, मैं तुझे झगड़ा कर रहा हूँ क्योंकि वह लड़की तेरा आने वाला कल बदल सकती थी। अरे मैं डॉक्टर वालिया के थ्रू कितनी मुश्किल से उसे कन्विंस करवाया था तेरे यहाँ जॉब करने के लिए, यह मैं और डॉक्टर वालिया जानते हैं। विद्युत ने अधिराज को समझाते हुए नाराजगी भरे स्वर में कहा। मालती जी ने भी अधिराज से सवाल करते हुए नाराजगी भरे स्वर में कहा, अधिराज बेटा मैं ये क्या सुन रही हूँ कि तुमने परिधि को नौकरी से निकाल दिया है? कितनी मुश्किल से मुझे ये लगने लगा था कि अब मेरे घर में दो से तीन लोग रहने लग गए हैं और तुमने उसे काम से निकाल दिया, क्यों बेटा? अधिराज ने मालती जी की तरफ देखते हुए कहा, माँ आपको परिधि के जाने का इतना बुरा क्यों लग रहा है जबकि आप भी जानती थी कि वह यहाँ सिर्फ दो तीन महीनों के लिए आई थी, आज नहीं तो दो तीन महीने बाद उसे जाना ही था। बस फर्क इतना सा है कि मैंने उसे कल ही रवाना कर दिया। लेकिन क्यों, किससे पूछकर तूने इतना बड़ा डिसीजन लिया? कितनी मुश्किल से हमें तेरे लिए कोई ऐसा मिला था जो 24/7 तेरे आसपास रहकर तुझे समझ सके, तुझे सुधार सके, पर तूने उसे भी हटा दिया। विद्युत ने अधिराज की तरफ देखते हुए सवालिया लहजे में कहा तो मालती जी विद्युत की तरफ देखते हुए आशा भरी निगाहों से बोली, बेटा अब तुम ही अधिराज को समझाओ, इसमें समझने समझाने जैसा क्या है माँ, हम परिधि की जगह किसी और को ढूंढ लेंगे। अधिराज ने फुल एटीट्यूड से कहा तो विद्युत में उसकी तरफ देखकर गुस्से से उसे व्यंग मारते हुए कहा, जो तुझ में बदलाव लाने की बजाय तेरे इशारों पर नाचेगा, जिसे तू अपने मनमर्जी पैसे खिलाकर अपना मनमाना काम करवा सकेगा, ऐसा कोई ना तो ठीक है। मेरी भी जिद है, अगर तुझे मेरी और अपनी दोस्ती सही सलामत कंटिन्यू रखनी है तो कहीं से भी ढूंढ कर परिधि को लेकर आ। ये तो कैसी बात कर रहा है विद्युत, अधिराज ने सवालिया लहजे में विद्युत से कहा, पर विद्युत ने पलट कर जाते जाते अधिराज की तरफ देखे बगैर कहा, ये बात नहीं, अब तुझसे बात करने के लिए मेरी कंडीशन है। विद्युत जा चुका था खन्ना विला से अधिराज के सामने उससे बात करने की कंडीशन रखकर, और विद्युत के जाते ही मालती जी ने भी अधिराज की तरफ देखते हुए नाराजगी भरे स्वर में कहा, अब तो हमारी जिद भी यही है कि हम भी आपसे तभी बात करेंगे जब आप परिधि को वापस लेकर आएंगे। अब तो अधिराज को परिधि पर बहुत गुस्सा आ रहा था क्योंकि उसकी लाइफ के दो सबसे इम्पोर्टेंट लोग उससे बात तक करने के लिए तैयार नहीं थे और वजह अधिराज की नज़र में सिर्फ परिधि थी। लेकिन साथ ही साथ अधिराज ये भी समझ गया था कि अब परिधि को वापस लाने में ही उसकी भलाई है। उसने मालती जी की तरफ देखते हुए कहा, आज शाम तक मिस परिधि आपके सामने होगी, मैं उसे ले आऊंगा, बस आप गुस्सा मत कीजिए और अपनी तबीयत का ध्यान रखिए, कहकर अधिराज ऑफिस के लिए निकल गया। अधिराज ने ऑफिस पहुंचने ही आलोक को कॉल करके बुलाया और उसकी तरफ देखते हुए कहा, आलोक फाइंड मिस परिधि और वह जहां कहीं भी है उसे मेरे पास लेकर आओ, बहुत बवाल मचा लिया उसने, अब बवाल मचाने की बारी मेरी है सर। क्या आप मिस परिधि को वापस से जॉब पर रखेंगे? आलोक ने हड़बते हुए पूछा तो अधिराज ने उसकी तरफ गुस्से से देखते हुए कहा, तुम मिस परिधि में कुछ ज्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहे हो, मैं उसे जॉब पर रखूंगा या नहीं, this is none of your business. जो काम मैं तुम्हें दिया है उसे पूरा करने पर ध्यान दो और अगर शाम तक मिस परिधि मेरे सामने नहीं हुई ना तो तुम्हारी खैर नहीं। आलोक ओके बॉस कहकर अधिराज के केबिन से निकल गया और जाते जाते मन ही मन कह रहा था, क्या खड़ूस आदमी है। पहले तो उसे बेचारी को काम से निकाला, वह क्या काम था जो अब मेरा काम बढ़ाने के लिए उसे फिर से ढूंढ रहा है नन ऑफ योर बिजनेस तो मुझे ऐसे बोला जैसे लड़कियों को ढूंढना ही मेरा बिजनेस है, खैर जो भी हो चल बेटा आलोक लग जा अपने काम में। आलोक अपने काम में लग गया और जल्द ही उसने परिधि का नंबर डायल कर उसे कॉल किया। परिधि ने जैसे ही अधिराज के ऑफिस से कॉल आते देखा वह समझ गई कि अधिराज को वापस से उसकी जरूरत समझ में आ गई होगी, लेकिन अब परिधि खुद अधिराज के काम पर वापस नहीं जाना चाहती थी, इसीलिए उसने आलोक का फोन नहीं उठाया। पर आलोक जानता था कि परिधि फोन उठाए या ना उठाए, आलोक को तो शाम तक उसे वापस लेकर आना ही है, इसीलिए परिधि के फोन ना उठाने पर भी आलोक उसे कंटिन्यू कॉल करता रहा। आखिरकार इरिटेट होकर पांचवीं बार में परिधि ने आलोक का फोन उठा लिया और उठाते ही तेज आवाज में बोली, what is this mister Alok, don't you have professional manner? क्या है यह मिस्टर आलोक, क्या आपने प्रोफेशनल मैनर नहीं है? अगर मैं फ़ोन नहीं उठा रही हूँ इसका मतलब मैं कहीं ना कहीं बिजी हूँ या आपसे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। ड्यूटी मैम ड्यूटी क्या करूँ, मजबूरी है मेरी, पर अब आपको कहीं और बिजी रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अधिराज सर आपको वापस काम पर रखना चाहते हैं। आलोक ने जल्दी जल्दी अपनी बात कह दी कि कहीं परिधि गुस्से में उसका फ़ोन ही ना काट दे। परिधि ने आलोक की बात सुनकर गुस्से से जवाब देते हुए कहा, और तुम्हें लगता है कि मैं उसे खड़ूस इंसान के पास वापस से काम करने आऊंगी? कभी नहीं, कहते हुए परिधि फोन काटने लगी। तो आलोक ने उसे रोकते हुए कहा, वन मिनट परिधि मैम, पहले मेरी बात तो सुन लीजिए, आप ठंडे दिमाग से सोचिए ना। खन्ना इंडस्ट्रीज के साथ काम करने का मौका, ऊपर से आपकी सैलरी भी चार लाख, सोचिए ना मैम, ये तो आपकी प्रीवियस सैलरी से काफ़ी ज़्यादा है। आलोक ने परिधि को समझने की कोशिश करते हुए कहा, लेकिन परिधि ने भी फुल एटीट्यूड से आलोक की बात का जवाब देते हुए कहा, और उससे भी कहीं ज़्यादा है मेरा एटीट्यूड, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट और तुम्हारे उस खड़ूस बॉस को किसी से ठीक से बात करने की तमीज तक नहीं है। सॉरी बट ऐसे इंसान के साथ काम करना तो दूर की बात, मैं उसे अपने आसपास में नहीं बर्दाश्त कर सकती। कहते हुए परिधि ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। पर अधिराज जो यहाँ आलोक को यही बताने आया था कि उसे परिधि को ढूंढने के लिए ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि परिधि में अपना प्रोफेशनल मोबाइल नंबर ऑफिस की फाइल में लिखा हुआ है। इनफैक्ट परिधि का नंबर तो अधिराज के पास भी था, लेकिन उसका एटीट्यूड उसे परमिशन नहीं दे रहा था कि वह परिधि को कॉल करके वापस आने के लिए कहे। पर अधिराज ने आलोक को परिधि से फोन पर बात करते हुए सुन लिया था और वह ये भी समझ गया था कि परिधि गुस्से में अधिराज की ही तारीफ कर रही है। तुरंत जाकर आलोक से पूछा, क्या कहा उसने? सर उसने आपको खड़ूस और बदतमीज कहा और काम पर आने से मना कर दिया। आलोक ने अधिराज को परिधि से जो बात हुई बताते हुए कहा तो अधिराज गुस्से से आलोक की तरफ देखने लगा। तो आलोक ने अपनी बात बदलते हुए कहा, सर मैंने नहीं मिस परिधि ने आपको ये सब कहा। Call her right now, उसे अभी फोन लगाओ। अधिराज ने गुस्से से आलोक की तरफ देखते हुए कहा। लेकिन सर, जब वह आपको खड़ूस और बदतमीज बोल रही है तो ये सब दोबारा उसी के मुंह से सुनने के लिए फ़ोन लगाने की क्या जरूरत है? आलोक ने परिधि को बचाने की कोशिश करते हुए कहा, क्योंकि वह जानता था कि अगर इस बार भी परिधि ने फ़ोन उठाया तो भी वह अधिराज को उटपटांग ही बोलेगी और अधिराज जो कि आलोक के सामने खड़ा परिधि को फोन लगवा रहा था वह भी फोन स्पीकर पर रखकर उसका गुस्सा और भड़क जाएगा और फिर वह परिधि की जमकर क्लास लेगा। तुम्हें क्या लगता है आलोक, मैं इतना बेवकूफ़ हूँ जो मिस परिधि से गाली सुनने के लिए उसे फ़ोन लगवाऊंगा? चुपचाप उसे फ़ोन लगाओ और काम पर वापस आने के लिए कहो, अधिराज ने आलोक को फ़ोन की तरफ इशारा करते हुए कहा। और परिधि और आलोक के बीच क्या बात हो रही है खड़ा होकर सुनने लगा। इस बार भी परिधि ने आलोक का फ़ोन दो तीन रिंग के बाद उठाया और गुस्से से उस पर भड़कते हुए बोली, mister Alok don't push me कि मैं आपका नंबर ब्लॉक कर दूं। मैंने कहा ना कि मुझे आपके उसे खड़ूस और बदतमीज बॉस के साथ काम करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।